इसी खबर आ रही है कि E.D. ने 오른ध केजरिवाल जी को अरेस्ट कर लिया है ये बिलकुल साफ था जितनी भारी संख्या में पुलीस आई थी जितनी भारी संख्या में पेरा मिलिटरी फोर्सिस यहांपे स्टेशन थे कि आज E.D. अर्विंद केजरिवाल जी को अरेस्ट करने के लिए आ रही है अर्विंद केजरिवाल का अरेस्ट भारतिय जंता पाटी की और प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी की एक राजनेतिक साज़िश है प्रधान मंतरी नरेंद्र मौधी जी को अगर किसी एक नेता से डर लगता है तो वो नेता अर्विंद के जरीवाल है दो साल में जब से इस केस का इन्वेस्टिगेशन चल रहा है दो साल में एक रुपे की भी रिकावरी ना E.D. ना C.B.I. कर पाई है 500 से ज़ादा अफसर इस केस में लगे हुए थे 1000 से ज़ादा रेड्स हुए आम आदमी पार्टी के नेताओं के घर, मंतरियों के घर, उनके ऑफिसेज में हर जगा रेड्स हुई लेकिन उसके बावजूद एक रुपेया आज तक नहीं मिला है तो आज लोकसभा का चुनाव अनाउंस होने के बार अर्विंद केजरिवाल का अरेस्ट एक राजनैतिक साजिश है लेकिन मैं प्रधान मंतरी नरेंद्र मोटी जी को कहना चाहती हूँ कि अर्विंद केजरिवाल सिर्फ एक इनसान नहीं है अर्विंद केजरीवाल एक विचार है, अगर आपको लगता है कि एक अर्विंद केजरीवाल को गिरफ्तार करके आप इस विचार को खतम कर सकते हो तो आपको गलत लगता है अर्विंद केजरीवाल जी दिल्ली के मुख्यमंतरी थे, दिल्ली के मुख्यमंतरी है और दिल्ली के मुख्यमंतरी रहेंगे हमने शुरू से सपष्ट किया है कि अगर जरूरत पड़ेगी तो अर्विंद केजरीवाल जी जेल से सरकार चलाएंगे कोई भी ऐसा कानून नहीं है जो उन्हें जेल से सरकार चलाने से प्रोहिबिट करता है उनका कोई कन्विक्शन नहीं हुआ है उनका कोई कन्विक्शन नहीं हुआ है वो ही दिल्ली के मुख्यमंतरी रहेंगे ये लडाई चर्टी रहेंगी अर्विंद केजरिवाल जी दिल्ली के मुख्यमंत्री है और दिल्ली के मुख्यमंत्री रहेंगे ये बिल्कुल साफ है और ये बिल्कुल सफ़्ष्ट है इस पर कोई दोर आए नहीं है हम बिल्कुल सप्रीम कोड हमने केस फायल कर दिया है अर्विंद केजरिवाल के अरेस्ट को कौस्ट करने का केस सप्रीम कोड में